जोहार, जय Mulnivasi. मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTv. Uttar Pradesh के कासगंज में एक मुस्लिम युवक के पुलिस स्टेशन में संदिग्ध हालात में मृत पाए जाने का मामला अभी सामने आया है। पुलिस ने 21 साल के अल्ताफ को एक महिला से जबरन विवाह से जुड़े मामले में गिरफ्तार किया था। मीडिया में आई खबरों में बताया जा रहा है कि पुलिस अल्ताफ को सोमवार 8 नवंबर को पुलिस स्टेशन लेकर गई थी। अगले दिन पुलिस ने बताया कि अल्ताफ ने बाथरूम में लगे नल की टोटी से लटक कर आत्महत्या कर ली है। हालांकि घटनास्थल के फुटेज और वीडियो को देखने के बाद ये साफ हो जाता है कि वह आत्महत्या नहीं बल्कि एक साजिशन हत्या है। इस मामले को लेकर सूबे की सरकार और पुलिस प्रशासन पर तमाम तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि योगी सरकार चुनाव से पहले चुनाव के चुनाव से पहले हिंदू मुसलमान का मुद्दा सूबे में उठाना चाहती है, इसलिए अल्ताफ पर हिंदू लड़की को भगाकर ले जाने का झूठा आरोप लगाकर उसकी उन्होंने हत्या कर दी। योगी सरकार पर यह भी आरोप है कि UP में मुसलमानों का नरसंहार किया जा रहा है, कभी आतंकवाद के नाम पर तो कभी बीफ, तो कहीं लव जिहाद, तो कभी फर्जी एनकाउंटर के नाम पर, तो कहीं पर मॉब लिंचिंग के नाम पर मुसलमानों की हत्याएं की जा रही है। असल में दुनिया में नकारा प्रशासन का इससे घटिया उदाहरण कहीं पर भी मौजूद नहीं है जहां खुद पुलिस ही कंट्रोल में न रह जाए। वे बंदूक और ठोकों की नीति का सहारा लेकर अपराधियों को कंट्रोल करने निकले थे। न अपराध कंट्रोल हुआ, न अपराधी कंट्रोल में आए और न ही पुलिस कंट्रोल में रह गई। हर दिन UP पुलिस के कारनामे भयावह है। UP अब ऐसा प्रदेश बना है जहां रोज कानून व्यवस्था का जनाजा निकाला जाता है। यह कितनी गंभीर बात है कि बाथरूम बाथरूम में लगे नल जिसकी डेढ़ से दो फीट की ऊंचाई है, उससे एक 21 साल का 5 फीट का आदमी लटक कर आत्महत्या कैसे कर सकता है। लेकिन UP पुलिस यह अश्लील और क्रूर कहानी धड़ल्ले से सुना सकती है, क्योंकि खुद पुलिस की निगाहों में कानून का कोई इकबाल नहीं बचा है। कासगंज में अल्ताफ की गैर न्यायिक हत्या न पहली है और न आखिरी। क्राइम केसेस बचपन से आप सुनते आए होंगे कि आत्महत्या के मामले में अगर कहीं से भी पैर जमीन या किसी सतह पर छूने की गुंजाइश हो रही रहती है तो उसे आत्महत्या की थ्योरी से नकारा जाता है, क्योंकि जान निकलना इतना आसान नहीं होता। आदमी छटपटा कर पैर जमीन पर रख देता है, लेकिन UP पुलिस कुछ ऐसा दावा कर रही है कि आदमी ने बिस्तर पर सोते सोते या जमीन पर बैठे बैठे ही फांसी लगा ली। कभी कासगंज, कभी आगरा, कभी गोरखपुर, हर शहर हर थाने की यही कहानी है। आंकड़े गवाही दे रहे हैं कि UP Number One का नारा देने वाली बीजेपी के शासन में UP किसी में Number One हो चाहे ना हो, लेकिन हत्या, बलात्कार और पुलिस हिरासत में मौतों के मामले में उत्तर प्रदेश यकीनन Number One है। इतना ही नहीं, UP की पुलिस व्यवस्था अपने आप में कानून व्यवस्था और रूल ऑफ लॉ की बर्बादी की जिंदा कहानी है, जहां पुलिस यौन हिंसा से पीड़ित किसी महिला को पेट्रोल डालकर जला सकती है, आधी रात को किसी कमरे में घुसकर किसी को मार सकती है, हिरासत में किसी को पीट पीट कर उसकी जान भी ले सकती है। यह भी बता दें कि नारा है कि उत्तर प्रदेश अपराध से मुक्त हो गया है, लेकिन असल कहानी यह है कि जिस पुलिस पर अपराध से निपटने और जनता को सुरक्षा देने की जिम्मेदारी है, वह पुलिस खुद अपराधी की भूमिका निभा रही है, वह खुद अपराधी बन गई है। पूरी दुनिया में नकारा प्रशासन का इससे घटिया उदाहरण मौजूद नहीं है। चांद मियां कहते हैं कि पुलिस ने मुझे बताया था कि एक मामले के संबंध में मेरा बेटा वांछित है और उससे पूछताछ करनी है। मैंने अपने घर से अपने बच्चे को खुद अपने हाथों से पुलिस के हवाले कर, कर दिया था। जब मैं चौकी पर आया तो मुझे वहां से भगा दिया गया। इसके 24 घंटे के बाद पुलिस ने मुझे बताया कि मेरे बेटे ने फांसी लगा ली है। मैंने अपना बेटा पुलिस को दिया था, लेकिन पुलिस ने मुझे मेरे बेटे की लाश दी है। पुलिस का दावा है कि जैकेट की हुडी के नाड़े से अल्ताफ ने आत्महत्या की। पुलिस अधीक्षक का कहना है कि जैकेट की हुडी का नाड़ा काफ़ी लंबा था, काफ़ी बड़ा था, जो उसने पहले ही निकाल लिया था। जब उसने थाने में शौच जाने के लिए कहा तो मुंशी ने उसे थाने के बाथरूम में ही भेज दिया। उसने नाड़े को अपने गले से कस लिया और टोटी से बांधकर खुद को जोर से खींच लिया। वो पूरी तरह से बाथरूम में लेट गया था। जब पुलिस ने उसे बाथरूम में लेटा हुआ देखा तो उसकी सांसें चल रही थी। उसे तुरंत ही अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। योगी के लगभग साढ़े चार साल के कार्यकाल में उत्तर प्रदेश की पुलिस हिरासत में पिछले तीन सालों में 1318 लोगों की मौत हुई है। यह अब तक पुलिस, UP पुलिस की सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जानी चाहिए और इसलिए उन, इसलिए इस उपलब्धि के लिए UP पुलिस को एक मेडल भी मिलना चाहिए। इतना ही नहीं तो उन्हें पद्मश्री से भी नवाजा जाना चाहिए। यह बात राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा के राष्ट्रीय प्रभारी चांद मोहम्मद इन्होंने UP के जिला कासगंज में पुलिस हिरासत में पुलिस द्वारा अल्ताफ की निर्मम हत्या पर आंदोलन की चेतावनी देते हुए कही है। चांद मोहम्मद ने योगी सरकार और पुलिस प्रशासन को कटघरे में लेते हुए कहा कि केवल योगी सरकार में ही ऐसा होता है, कभी रास्ते में गाड़ी पलट जाती है तो कभी होटल के कमरे में गिरकर चोटिल कोई हो जाता है और उसके बाद उसकी मौत हो जाती है, तो कभी बाथरूम के बाथरूम में लगे नल से लटक कर कोई आत्महत्या कर लेता है। ये बेशर्मी की हद नहीं तो और क्या है। असल में इस तरह की घटनाएं शासन सत्ता में बैठे हुए लोगों के जरिए प्रायोजित और इन्हीं के इशारे पर होती आ रही है। चांद मोहम्मद इन्होंने कहा कि पुलिस के इस खूंखार और कातिल चेहरे के बारे में लगातार हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा टिप्पणी की जाती रही है या बयान दिया जा रहा है। पुलिस इस तरह की घटनाओं को सत्ता पक्ष के दबाव के जरिए प्रायोजित करके प्रायोजित तरीके से अंजाम देती रही है और अधिकारों की रक्षा करने के बजाय मानव अधिकारों का सर्वाधिक उल्लंघन करती आ रही है। अगर अल्ताफ की निर्मम हत्या करने वाले दोषियों को तत्काल गिरफ्तार करके कड़ी से कड़ी सजा नहीं दी गई तो उत्तर प्रदेश में या सारे देश भर में आंदोलन हो सकता है, ऐसा भी चांद मोहम्मद इन्होंने कहा है। UP Number One, हाल के दिनों में यह लाइन और इससे जुड़े पोस्टर, विज्ञापन बहुतायत में देखने को मिल रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अलग-अलग पहलुओं पर Number One होने की कहानियां इसमें बताई जा रही है, लेकिन इन कहानियों में उत्तर प्रदेश के कुछ ऐसे मामलों में भी Number One है जिनका जिक्र नहीं हो रहा है। जैसे हिरासत में मौत के मामलों में उत्तर प्रदेश Number One है। 27 जुलाई 2021 को लोकसभा में पूछा, पूछा गया कि देश में कितने लोगों की मौत पुलिस और न्यायिक हिरासत में हुई है। इसका, इसके जवाब में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के आंकड़े पेश किए। इन आंकड़ों के मुताबिक हिरासत में मौत के मामलों में उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर है। उत्तर प्रदेश में पिछले तीन सालों में 1318 लोगों की पुलिस और न्यायिक हिरासत में मौतें हुई है। एनएचआरसी के आंकड़े बताते हैं कि UP में 2018-19 में पुलिस हिरासत में 12 और न्यायिक हिरासत में चार सौ बावन लोगों की मौत हुई। इसी तरह से 2019-20 में पुलिस हिरासत में 3 और न्यायिक हिरासत में 400 लोगों की मौत हुई। वहीं 2020-21 में पुलिस हिरासत में 8 तो न्यायिक हिरासत में चार सौ लोगों की मौत हुई है। इस तरह से अगर पिछले तीन सालों के तीन सालों में हुई इन मौतों को जोड़ दे तो उत्तर प्रदेश में कुल 1318 लोगों की पुलिस और न्यायिक हिरासत में मौतें हुई है। उत्तर प्रदेश का यह आंकड़ा देश के देश में हुई हिरासत में मौत के मामलों का करीब तेईस फीसदी है। अगर देश भर की बात करें तो पिछले तीन सालों में UP पुलिस और न्यायिक हिरासत में पाँच हज़ार पाँच सौ उनहत्तर लोगों की अब तक जान चली गई है।